Hello friends, very good morning, welcome to study Niketan. Study Niketan में आज हम करेंगे 4 जुलाई 2019 के बेस्ट करंट अफेयर। तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिए। वीडियो के अंत में मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिए। मैंने सवाल किया था कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग का आपको सूची बनाना है, तो पीएसयूज जो हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न। महारत्न 8 बताया था मैंने, नवरत्न 16 और मिनी रत्न 74 करीब हैं। ठीक है, तो आज हम महारत्न के देखेंगे। ठीक है, सिर्फ महारत्न कंपनियों को देखेंगे। 8 महारत्न कंपनियों का नाम आप देखेंगे। NTPC National Thermal Power Corporation, ONGC Oil and Natural Gas Corporation, SAIL SAIL Steel Authority of India Limited, BHEL Bharat Heavy Electrical Limited, IOCL Indian Oil Corporation Limited, CIL Coal India Limited, GAIL Gas Authority of India Limited और BPCL Bharat Petroleum Corporation Limited. चलिए, तो आज के लिए बस इतना ही, कल और आगे देखेंगे। करंट अफेयर शुरू करते हैं। बीते दिनों आरबीआई ने केवाईसी माप मानदंडों का उल्लंघन करने के लिए कितने सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को जुर्माना लगाया है? तो चार बैंकों को, चार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को जुर्माना लगाया है जी। वो कौन-कौन से चार बैंक है वो देखेंगे। उनमें से तीन को 50 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है, जबकि एक को 25 लाख रुपए का। देखिए, Punjab National Bank, Allahabad Bank और यूको बैंक को 50 लाख रुपया देना है, जबकि कॉरपोरेशन बैंक को 25 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। बात आरबीआई की आई है तो जानेंगे। गवर्नर 25 में है शक्तिकांत दास, मुख्यालय मुंबई, 1 अप्रैल 1935 को गठन हुआ था। बीते दिनों किस भारतीय बल्लेबाज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है? तो ये वो क्रिकेटर हैं अंबाती रायडू। अंबाती रायडू ने अभी अभी कुछ दिन पहले युवराज सिंह ने भी संन्यास लिया है। अंबाती रायडू ने भी संन्यास की घोषणा कर दी। ये है अंबाती रायडू। इन्होंने कुल 55 ओडीआई मैच खेले हैं, 3 शतक 10 अर्धशतक के साथ कुल सोलह सौ चौरानवे रन बनाए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बीते दिनों किसे एमएफआईएन का अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये हुए हैं मनोज कुमार नाम्बियार। ठीक है, बात एमएफआईएन का आया है तो इसका पूरा नाम देखेंगे, Micro Finance Institution Network, Micro Finance Institution Network. इसका स्थापना 2009 में हुआ था और सीईओ हैं हर्ष श्रीवास्तव। यही हैं हर्ष श्रीवास्तव। ठीक है, तो I hope आपको इस सवाल से इतनी जानकारी मिल गई होगी।
आप एम एफ आई एन का पूरा नाम याद रखेंगे। बीते दिनों भारत सरकार ने आरबीआई के डिप्टी गवर्नर एन एस विश्वनाथन के कार्यकाल को कितने वर्ष के लिए विस्तारित किया है, मतलब एक्सटेंशन दिया है? तो उनको दिया गया है जी एक वर्ष के लिए, ठीक है, एक साल के लिए उनको एक्सटेंशन दिया गया है। किनको? एन एस विश्वनाथन को। आपको पता होगा कुछ ही दिन पहले आरबीआई के एक डिप्टी गवर्नर विरल आचार्य ने इस्तीफा दिया था, ठीक है। ये हैं एन एस विश्वनाथन और इनको एक साल के लिए एक्सटेंशन दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बीते दिनों दोहा में आईबीएसएफ स्नूकर विश्व कप के फाइनल किस देश ने जीता है? तो ये पाकिस्तान ने जीता है भारत को हरा करके, ठीक है, अपने देश को हरा करके पाकिस्तान ने जीता है। भारत की तरफ से कौन? पंकज आडवाणी और लक्ष्मण रावत विश्व कप में भारतीय टीम के प्रतिनिधित्व कर रहे थे, ठीक है। ये देखिए आपको दिख रहे होंगे इससे रिलेटेड फोटो। तो पाकिस्तान जीता है जी भारत को हरा करके। आगे बढ़ेंगे। बीते दिनों भारतीय वायुसेना ने किस देश की वायुसेना के साथ गरुड़ सिक्स अभ्यास शुरू किया है? तो ये किया है फ्रांस के साथ। गरुड़ अभ्यास जो होता है वायुसेना से वायुसेना होता है और ये फ्रांस के साथ होता है। ये अभ्यास 1 जुलाई से 12 जुलाई के बीच फ्रांस में होगा। ये फ्रांस में होने ही वाला है। फ्रांस में देखिए इससे रिलेटेड एक फोटो दिख रहा होगा आपको। हमारे देश के वायुसेना प्रमुख जो हैं वो हैं बी एस धनोवा। आप बताएंगे थल सेना प्रमुख और जल सेना प्रमुख। बीते दिनों किस राष्ट्रीय उद्यान में विशेष गैंडा सुरक्षा बल को तैनात किया गया है? तो ये है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। कहाँ पर है? आसाम में है। बात आसाम क्या है तो राजधानी दिसपुर है। सर्बानंद सोनोवाल वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। देखिएगा यहाँ पर काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में विशेष गैंडा सुरक्षा बल तैनात किया गया है। आप मुझे बताएंगे मध्य प्रदेश के सारे राष्ट्र नेशनल पार्क को। बीते दिनों किस राज्य सरकार ने एक्सेक्यूट एंसेफेलाइटिस सिंड्रोम, जिसको एईएस बोलते हैं, और जापानी एंसेफेलाइटिस सिंड्रोम मतलब जेईएस बोलते हैं, के लिए दस्तक अभियान लॉन्च किया है? तो ये किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने जी, ठीक है। उत्तर प्रदेश सरकार ने एईएस और जेईएस के लिए दस्तक अभियान लॉन्च किया है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अब जवाब देखेंगे सत्तर का। बीते दिनों राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस कब मनाया गया है? तो जुलाई के फर्स्ट डे को मनाया जाता है राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस, यानी नेशनल डॉक्टर्स डे, ठीक है, एक जुलाई को मनाया जाता है जी। बोस साहब के जन्मदिन पर मनाया जाता है, मैंने बताया था, ठीक है। चलिए और आगे बढ़ते हैं, लेते हैं सवाल 71। बीते दिनों किस देश के आधिकारिक तौर पर एकल उपयोग, किस देश ने आधिकारिक तौर पर एकल उपयोग वाले प्लास्टिक शॉपिंग बैग पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ऑप्शंस है Canada, New Zealand, Thailand, Indonesia. इनमें से किसने ऐसा किया है? उस देश का नाम लिखेंगे, राजधानी लिखेंगे, उस देश के बारे में थोड़ा बताइए और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।